News Janta Darbar के प्लेटफॉर्म से मैं आप सभी को बताना चाहूंगी कि हम लोग आपसे बात कर रहे हैं निर्भया स्क्वाड के बारे में। नमस्कार साथियों, मैं Addl DCP Sunita Meena JaipurPolice आयुक्तालय से आप सभी को बताने आई हूँ Nirbhaya Squad के बारे में, जो काम करती है महिलाओं की सुरक्षा के लिए, बच्चों की सुरक्षा के लिए, बालिकाओं की सुरक्षा के लिए और बुजुर्गों की सुरक्षा के लिए। ये वास्तव में महिला ऑफिसर्स की टीम है, पुलिस ऑफिसर्स की टीम है, जो कि आपको नीली वर्दी में दिखाई देती है, लगातार मोटरसाइकिल पर सवार होकर सायरन बजाते हुए गली-गली में निकलते हुए। आपने कई बार इनको एक जत्थे के रूप में भी निकलते हुए देखा होगा। ये बड़ी पैर में काम करती है। Nirbhaya Squad काम करती है दो शिफ्टों में। हमारे पास इस समय 211 ये महिला पुलिस ऑफिसर्स कमांडो हैं। ये वास्तव में दक्ष है हर प्रकार के हथियार को चलाने में, ये दक्ष है हर प्रकार के वाहन को चलाने में। ये काम करती है बिल्कुल चीते की सी फुर्ती से और चील की सी नज़र के साथ में। आप लोग इन्हें देख सकते हैं पेट्रोलिंग करते हुए नीली वर्दी में, कभी बस स्टॉप पर, कभी स्कूल के बाहर, कभी कॉलेज के बाहर, कभी हाट बाजार, कभी मार्केट, कभी सुनसान एरिया, तो कभी रेस्टोरेंट, डिस्को बार, पब के बाहर, तो कभी कोचिंग सेंटर्स के बाहर। हम लोग लगातार तैनात रहते हैं 24/7। आपको मैं बताना चाहूँगी कि सुबह 7 बजे से इनकी यात्रा शुरू होती है और रात को 9 बजे तक ये लगातार काम करती है नीली वर्दी की ये टीम, यानी हमारी Nirbhaya Squad. और आपको ये जानकर और भी अच्छा लगेगा कि हमारे Nirbhaya Squad की कमांडो सादा वर्दी में भी काम करती है, यानी कि ये काम करती है बिल्कुल आप ही की तरीके के नॉर्मल कपड़े पहनकर। और ऑपरेशन सेफर व्हील में हम लोग चलते हैं बसों के अंदर, ताकि बसों में किसी भी महिला के साथ कोई छेड़खानी ना हो, कोई किसी को टच ना करे, कोई अभद्र व्यवहार ना करे। और इसके लिए हमने अपने पास में बॉडी वॉर्न कैमरे भी लगा रखे हैं। हमारे पीछे उनको बैकअप देने के लिए दूसरा स्टाफ भी साथ में रहता है और ये लगातार उनके ऊपर निगरानी रखती है। और निगरानी रखने के साथ ही जैसे ही कोई पता लगता है कि मनचले ने गड़बड़ की, उस मनचले को उठा के इस सलाखों के पीछे डालती है। तो अब जब भी आपको कोई परेशान करे, यानी कि अगर कोई आपको फेसबुक पे ट्रोल कर रहा है, सोशल मीडिया पे परेशान कर रहा है, आपको ब्लैकमेल कर रहा है, कभी आपका फ्रेंड हुआ करता था और आपने उस पर विश्वास करके उसके साथ कुछ फोटो क्लिक कराई और उसके बाद में उन्हीं को सोशल मीडिया पे वायरल करने की धमकियां दे रहा है, तो अब डरने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। कोई आपके साथ में अभद्र व्यवहार करे, आपके पास गलत छींटाकशी करे, टिप्पणी करे, या आपका पीछा करे, या आपकी सहमति के बिना आपको टच करे, अगर ऐसा कुछ भी कर रहा है जिससे कि आपकी रातों की नींद खराब हो रही है, तो अब डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो डर गया वो मर गया। आपको सिर्फ करना यह है कि आपको हमारी हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करना है। हमने देखा है कि जितनी भी महिलाएं या बच्चियां हैं, वो थाने में जाने में झिझकती हैं। वो कह रही हैं हम कोर्ट कचहरी के चक्कर में क्यों पड़े, हम किसी से रंजिश क्यों लें। तो ऐसा अगर आप नहीं करना चाहती हैं तो हम आपकी बात को समझते हैं, हम आपकी भावनाओं की कदर करते हैं और इसीलिए Nirbhaya Squad का गठन हमने किया है कि आपको थाने पे जाने की ज़रूरत ना पड़े। तो अब करना क्या है, निर्भया से बात करने के लिए तरीका क्या है? तो ये हेल्पलाइन नंबर आप ज़रूर नोट करें कि आपको सबको पता है हमारा हेल्पलाइन नंबर 100 नंबर जो पुलिस का है, इस पर बात करके आप निर्भया को बुला सकती हैं। नंबर टू एक सौ बारह जो अभी हमारी इमरजेंसी लाइन है, पूरे ऑल ओवर इंडिया में संचालित है, इस पर भी आप कॉल कर सकती हैं। और इसको याद कराने के लिए हम जगह जगह नुक्कड़ नाटक करते हैं कि एक राजस्थानी भाषा में एक आदमी एक औरत को पीट रहा है, वो चिल्ला रहा है और वो भी चिल्ला रही है, राजस्थानी भाषा में चिल्ला रही है, अरे बारे मार दिया रे, अरे बारे मार दिया रे। तो वहीं पर आप जैसी एक प्यारी सी महिला खड़ी है और वो बोलती है, अरे बारे अरे बारे मत चिल्लाइए, अरे बारे अरे बारे मत चिल्लाइए, 112 पे डायल कीजिए। तो आप 112 पे भी डायल कर सकती हैं। साथ ही आपके लिए जो हमारी सबसे इम्पॉर्टेंट हेल्पलाइन नंबर है वो है महिला गरिमा हेल्पलाइन 1090। इसको याद करने का भी तरीका हमने आपको बहुत अच्छे से बता रहे हैं कि 100 नंबर आपको पता ही है, 100 में से 10 माइनस किया तो आता है 90, 10 प्लस 90, यही हमारे हेल्पलाइन नंबर है। आप डेफिनेटली आप लोग भूलेंगे नहीं और इसको भूलना भी नहीं है, आगे से आगे सर्कुलेट करना है। हमारी व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर भी आपको मैं बताना चाहूँगी क्योंकि अब हर हाथ में मोबाइल है, तो मोबाइल का आप जरूर फ़ायदा उठाइए कि अगर कोई भी कंप्लेंट है तो आप उसको लिखिए, उसका फोटो क्लिक कीजिए और हमारी व्हाट्सएप हेल्पलाइन पे भेज दीजिए। कहीं भी कोई क्राइम होता है आप देखें तो उसका वीडियो बनाइए, उसका फोटो खींचिए और हमें भेज दीजिए। और व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर जरूर से जरूर नोट कीजिए, eight seven six four eight six eight two double zero. One more helpline number seven three double zero three six three six three six. तो इन आप हेल्पलाइंस पर जो आपको नीचे फ्लैश भी हो रही होंगी, आप जरूर से जरूर नोट करें, आपके मोबाइल में सेव करें और सबसे इंपॉर्टेंट इसको ज़्यादा से ज़्यादा सर्कुलेट करें, क्योंकि हम अपना बेहतर करें तो क्या फ़र्क पड़ता है, हम अपना बेहतर करें तो क्या फ़र्क पड़ता है, पर हम किसी और का बेहतर करें तो बहुत फ़र्क पड़ता है। तो हम सब मिलकर किसी और का बेहतर जरूर करें और कोई अगर वास्तव में परेशान है तो उसके चेहरे पे स्माइल हम ला सकते हैं इन हेल्पलाइन के द्वारा। हेल्पलाइन का फ़ायदा क्या? हेल्पलाइन का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि महिला की बात को महिला ऑफिसर ही सुनेगी और जब तक आपकी समस्या का जड़ से समाधान नहीं हो जाएगा वो लगातार आपसे अपडेट लेती रहेगी, बात करती रहेगी। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपको थाने पे जाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि आपकी पहचान गोपनीय रखी जाएगी, हम किसी को नहीं बताएंगे कि हमें कॉल किसने किया था। और जो मनचला, जो रोमियो, जो आपको परेशान कर रहा है, उस असामाजिक तत्व को हम सलाखों के पीछे डालेंगे। ये बहुत बड़ी सच्चाई है कि मेरे देश में 99% पुरुष बहुत अच्छे हैं, चाहे वो मेरे पिता के रूप में, मेरे पति, मेरा भाई या मेरा दोस्त या मेरा पड़ोसी के रूप में बहुत अच्छे हैं। मात्र 1% ऐसे असामाजिक तत्व हैं जिन्होंने खामखा पुरुष जाति को बदनाम कर रखा है।
तो ऐसे असामाजिक तत्वों को सलाखों के पीछे ले जाना ही हमारा ध्येय है। तो आज से हम तो वर्दी वाली पुलिस, लेकिन जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं वो सब मेरी आज से सिविल ड्रेस वाली पुलिस, यानी कि आपको हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाकर हमारा साथ देना है, हमारे को सहयोग देना है, तभी हम एक रेप फ्री समाज यहाँ बना पाएंगे। और इसके लिए करना क्या है, Jaipur पुलिस की और राजस्थान पुलिस की एक और योजना आपके लिए मैं बताना चाहूँगी, और वो ये है कि हाँ, आप बन सकती हैं सुरक्षा सखी। अगर आपकी उम्र है तेरह साल से लेकर सत्तर साल तक, तो आप हमारी सुरक्षा सखी भी बन सकती है। आपके नियरेस्ट थाने में जाकर आप अपना एनरोलमेंट कराएं, आप अपना रजिस्ट्रेशन कराएं और हम आपको एक बैच देंगे, हम आपको कानून के बारे में जानकारी देंगे। हर महीने आपसे एसएचओ मिला करेगा, हर तीन महीने में आपसे सीओ संपर्क करेगा और हर छः महीने में डायरेक्ट आपकी एसपी से बात होगी। तो डायरेक्ट आप एसपी को जो भी आपकी परेशानी हो बता सकते हैं। अब तो कोई मामला ही नहीं बनता कि महिला की बात को कोई नहीं सुनेगा, क्योंकि डायरेक्ट इतने उच्च अधिकारियों से आपकी बात होगी। और हमारा मुख्य उद्देश्य सुरक्षा सखी बनाने का यह है कि कुछ महिलाएं हेजिटेट करती हैं, मन में अंदर ही रख लेती हैं, घुटती रहती हैं, परेशान होती हैं, लेकिन बताती नहीं है। तो हम उनके बीच में इस पुल का काम करेंगे, सुरक्षा सखियों को जोड़कर, ताकि पुलिस के बीच में और उनके बीच में जो खाई हो रही है जनता के बीच की, उस खाई को हम भरें। और अगर किसी महिला को कोई परेशान कर रहा है, चाहे उसका पति है, चाहे उसका जेठ है, या उसका घरेलू हिंसा हो रही है, या कोई भी व्यक्ति परेशान कर रहा है और वो बोल नहीं पा रही, तो सुरक्षा सखी आके डायरेक्ट कंप्लेंट कर सकती है और उसकी कंप्लेंट पर हम एक्शन ले सकते हैं। तो जितने भी ये जो मन चले और बदमाश टाइप के लोग मुझे सुन रहे हैं, तो खबरदार हो जाइए, क्योंकि उनके बुरे दिन आज ही से शुरू हो गए। हमारे पास कंप्लेंट आएगी और हम तुरंत एक्शन करते हैं। आपको ये जानकर बड़ा अच्छा लगेगा कि Nirbhaya Squad, जो कि मैंने आपको बताया चौबीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस को इसका गठन हुआ था, बीच में कोरोना काल आ गया था, उसके बावजूद हम लोगों ने सात हजार मनचलों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की है, सलाखों के पीछे पहुंचाया है। पांच लाख महिलाओं को हम लोगों ने कानूनी साक्षर बनाया है, कानून के प्रति जानकारी दी है, जागरूक बनाया है। चार हजार सुरक्षा सखियां हम अभी तक बना चुके हैं। और इसके अतिरिक्त आपको बता दें कि हमने चौबीस हजार बुजुर्गों को गोद लिया है। और वो कौन से बुजुर्ग? एकल बुजुर्ग, जिनके कि बच्चे अगर यहाँ नहीं रहते या बाहर हैं, अकेले दंपति है या अकेला पुरुष या अकेली महिला कहीं भी है, तो हमारी Nirbhaya Squad ने उनसे संपर्क किया है। उन्हें राजकॉप ऐप हम लोग डाउनलोड कराते हैं, जिसमें कि हम उनको एसएचओ का नंबर भी उसमें सेव करते हैं, ताकि कोई भी बात हो, अगर कोई भी बदमाश उनके घर में घुस जाता है तो, या उनको कोई मेडिकल प्रॉब्लम हो जाती है, कोई बीपी शूट कर जाता है, हार्ट अटैक आ जाता है, उस पैनिक बटन से डायरेक्ट मैसेज एसएचओ के पास जाएगा और उसे तुरंत रिलीफ मिल जाएगा। ये बहुत बड़ी सच्चाई है कि अब नए मकानों में पुरानी चीज़ें कौन रखता है, नए कमरों में पुरानी चीज़ कौन रखता है, अब परिंडों में पानी भरकर कौन रखता है। ये हमारे बुजुर्ग ही हैं जो संभाले हुए हैं दरकती दीवारों को, वरना बुजुर्गों की निशानी को संभाल कर कौन रखता है। तो इन बुजुर्गों को हमने इसीलिए गोद लिया है ताकि हमें जो संस्कार इन्होंने दिए हैं उस संस्कार को लगातार हम बनाए रखें और हमारे बच्चों को यानी कि लड़कों को बचपन से ही शिक्षा दे, नैतिक शिक्षा दे, उनके जीवन में ये संस्कार भर दे कि नारी का सम्मान बहुत ज़रूरी है और नारी का सम्मान अब तो मजबूरी भी है, क्योंकि हम भाई धारा तीन सौ चौवन आईपीसी में बहुत बड़े अमेंडमेंट हुए हैं, संशोधन हुए हैं, जो हर माँ बाप को अपने बच्चों को बताना बहुत ज़रूरी है। कितनी बार होता है हमारे पास मामले ऐसे आते हैं जिसमें कि ये होता है कि वो कहता है मैडम मैंने किया क्या था, लड़की का हाथ ही तो पकड़ा था, आपकी निर्भया मुझे उठा लाई। अगर लड़की ने कहा ना तो ना का मतलब ना है, और लड़की की ना का सम्मान कीजिए। उसकी सहमति है तो ठीक, और अगर उसकी सहमति नहीं है तो आप उसका टच भी नहीं कर सकते, अन्यथा आपको एक साल से लेकर तीन साल तक की सजा हो सकती है। वो जमाने गए जब आप कहते थे तू हाँ कर या ना कर, तू है मेरी किरण। नो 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 नो, अब ये नहीं चलेगा। और इसके अलावा अगर लड़की बिल्कुल नाबालिग है, यानी कि अगर उसकी साढ़े सत्रह साल भी उम्र है, तो ऐसी परिस्थितियों में उसकी सहमति भी मान्य नहीं रखती। मैं वापस रिपीट करना चाहूंगी, जितने भी पेरेंट्स मुझे सुन रहे हैं, जितनी भी बच्चियां मुझे सुन रही हैं, कि नाबालिग बच्ची की सहमति भी मान्य नहीं है। कितनी बार ऐसा होता है कि लड़का और लड़की जो आते हैं वो कहते हैं कि मैडम मियाँ बीवी है राजी तो क्या करेगा काजी। अगर लड़की नाबालिग है तो बहुत कुछ करेगा ये काजी, लड़के को दस साल के लिए अंदर डाल देगा ये काजी पोक्सो एक्ट के तहत। तो आप जितनी भी बच्चियां अगर नाबालिग है तो प्लीज़ अपनी भावनाओं पे कंट्रोल रखें। आपकी जितनी भी भावनाएं आपको व्यक्त करनी है वो अठारह साल के बाद व्यक्त करें। ऐसा नहीं हो कि आपकी एक छोटी सी गलती से, आपकी छोटी सी नादानी से किसी का बेटा दस साल के लिए अंदर चला जाए या उसे नौकरी ना मिले, उसकी जीवन या उसका करियर तबाह हो जाए। तो ये भी हमें ध्यान रखना है कि सहमति का मतलब क्या है। तो एक चीज़ यही है, पीछा करना भी अपराध है और अब तो अश्लील टिप्पणी करना भी अपराध है। अगर आपने किसी को गलती से कह दिया अरे वो छमक छल्लो, तो आप पे लग जाएगी धारा पाँच सौ नौ। यस, धारा पाँच सौ नौ कार्रवाई हो जाएगी आपके खिलाफ। आप नहीं बोल सकते कि ये चलती है क्या नौ से बारह। ये सारी चीजें अश्लील टिप्पणियों में आती है। आप लोगों को ध्यान रखना है कि नारी का सम्मान करना भी है और वो उसको दिखाना भी है। तो इसका दिखाने का एक ही तरीका है कि आप किसी भी प्रकार से अगर कोई कर रहा है भद्दा कमेंट तो उसको जरूर रोकिए और टोकिए। और जितने भी पेरेंट्स मुझे सुन रहे हैं तो प्लीज़ अपने बच्चों पर ये चीज़ें ज़रूर करें, टोका टाकी ज़रूर करें। और आपको एक बात तो मैं बताना चाहूँगी, अभी लगातार मेरे बच्चों के हाथों में मोबाइल है, हर घर के अंदर मोबाइल है, हर व्यक्ति के हाथ में मोबाइल है। और इस मोबाइल के चलते कई सारे जो क्राइम है, साइबर फ्रॉड जो हो रहे हैं, उसमें पोर्नोग्राफी बहुत ज़्यादा हो रही है और चाइल्ड पोर्नोग्राफी बहुत ज़्यादा हो रही है। अगर आपके मोबाइल में ये सब कुछ मिलता है तो आपके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। आप मेरी बात को समझ रहे हैं? मोबाइल के अंदर भी ये रखना भी जुर्म है। तो आप इन चीज़ों का भी ध्यान रखें कि आपका बच्चा क्या देख रहा है। साथ ही आ, आप लोगों के साथ में ये भी होता है कि कितनी बार बच्चा आजकल बड़े-बड़े कई सारे गेम खेलता है और गेम पर उसको कई सारे लालच दिए जाते हैं, तो वो गलती से किसी लिंक को क्लिक कर देता है या फिर आ, वो ओटीपी वगैरह दे देता है, या कोई आप भी अनजाने में काम कर देते हो और आपकी खून पसीने की गाड़ी कमाई खामे खा बैंक से निकल के किसी और के खाते में चले जाती है और आप कुछ भी नहीं कर पाते।
अगर ऐसा कुछ आपके साथ हो जाए तो डरने की ज़रूरत नहीं है। आपको हमारी हेल्पलाइन नंबर ज़रूर से ज़रूर याद करनी है और वो नंबर है वन नाइन थ्री ज़ीरो, उन्नीस तीस। उन्नीस बीस तो आपने सभी ने सुना हुआ है ना, बस उसी को याद रखिए, उन्नीस तीस। तीस का मतलब क्या? उन्नीस तीस का मतलब ये कि अगर आप इस पर हमें कंप्लेंट करेंगे या ट्वेंटी फोर आवर्स में, चौबीस घंटे में अगर आपने हमें कंप्लेंट करी तो हम आपका जो ट्रांजैक्शन हो रहा है उसको रुकवा सकते हैं, चाहे उस आपकी जा-, जाने में हुआ चाहे अनजाने में हुआ, और आपका पैसा हम वापस ला सकते हैं। तो ये चौबीस घंटे में सबसे पहला काम उन्नीस तीस पे कॉल करना है, दूसरा काम फिर बैंक जाओ, तीसरा काम फिर थाने पे जाओ और फिर सारी कार्रवाई करो। ये जनहित के अंदर हम आपको बता रहे हैं, इसको सर्कुलेट जरूर से जरूर करिए क्योंकि हो सकता है किसी की गाड़ी कमाई जो है वो उसके जाने से रुक जाए। तो ये कुछ कानून की जानकारियां हैं जो हम लोग सभी लोगों को जाकर देते हैं। आपको एक योजना के बारे में मैं और बताना चाहूंगी। राजस्थान पुलिस की एक शानदार योजना और है और वो है आत्मरक्षा प्रशिक्षण, सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग। हमने अपनी दुनिया में जितनी भी जंग जीती है, खास तौर पे इंडियंस के लिए मैं कहना चाहूंगी, अपने हौसलों के दम पे जीती है। तो अपना हौसला मजबूत करने के लिए, हर बच्ची का हौसला मजबूत करने के लिए, उसमें आत्मविश्वास जगाने के लिए हम लोगों ने शुरू की है सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग। हर रिजर्व पुलिस लाइन में ये ट्रेनिंग संचालित है। आप जाकर वहां पर अपना रजिस्ट्रेशन करा सकती हैं और पांच दिन की ट्रेनिंग बिल्कुल फ्री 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 निःशुल्क ले सकती हैं। और इसके लिए हम आपको एक सर्टिफिकेट भी देते हैं। और अगर आप रिजर्व पुलिस लाइन नहीं जानती और आप वहाँ रजिस्ट्रेशन नहीं करा पा रही तो आप हमारी अगेन महिला गरिमा हेल्पलाइन नंबर उसका फ़ायदा उठा सकती हैं, यानी वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो पे अपना रजिस्ट्रेशन करा सकती हैं। और Jaipur में तो हमने पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया और वो ये कि कहीं भी अगर हमें अट्ठाईस से तीस महिलाओं का, बच्चियों का जत्था मिलता है दस साल से लेकर सत्तर साल तक का, कहीं भी, चाहे वो पार्क में, सोसाइटी में या किसी भी संस्था में, एनजीओ में, स्कूल में, कॉलेज में, कॉल सेंटर में, मेडिकल में, नर्सेज का या वकीलों का या किसी भी गवर्नमेंट संस्थान में, आंगनवाड़ी, कोई भी, एनीबडी, कोई भी अगर हमें जत्था मिलता है और वो हमें याद करते हैं तो हमारे मास्टर ट्रेनर खुद वहाँ जाकर, यानी आपके घर आकर हम लोग खुद आपको ये निःशुल्क ट्रेनिंग देंगे। तो प्लीज़ इस योजना का ज़रूर से ज़रूर लाभ उठाइए कि आपको कहीं भी नहीं जाना है, हम खुद आपके पास आ रहे हैं। पाँच दिन की ट्रेनिंग लीजिए, हमसे सर्टिफिकेट लीजिए और अपना हौसला बुलंद कीजिए, क्योंकि सपने उन्हीं के पूरे होते हैं जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। और ये बहुत बड़ी सच्चाई है कि जब तक हमारी लड़की, हमारी बिटिया, हमारी महिला इस मांगने वाली मुद्रा में जिएगी, उसका शोषण होगा। अगर वो डिपेंडेंट है अपने पिता पर, अपने पति पर, अपने भाई पर, उसका शोषण होगा। लेकिन वो जिस दिन देने वाली मुद्रा में आ जाएगी तो इस दुनिया की कोई ताकत उसका शोषण नहीं कर सकती। और इसके लिए हमें उसे हुनरमंद बनाना है और इसके साथ ही उसको शिक्षा में, आगे बढ़ाना है और बाहर भेजने में भी नहीं डरना है। अब वो जमाने गए कि रात को लड़की नहीं निकलेगी, रात को लड़की जरूर निकलेगी और उसकी मदद के लिए, उसकी सहायता के लिए हम तैयार हैं। इसीलिए हम सिखा रहे हैं उनको सेल्फ डिफेंस, ताकि वो अपनी मदद कर सके। साथ ही हमने एक किट भी तैयार किया है जो हम आपको थोड़े दिन में बांटने वाले हैं। हमारा राजकॉप ऐप के ऊपर एक पैनिक बटन भी है जिसको आप यूज़ कर सकती है आपकी सुरक्षा के लिए। अभी हाल ही में एक नया ऐप लॉन्च किया है हमारी सरकार ने, आपको पता होना चाहिए, पर बड़े दुख की बात है, इतनी सारी योजनाएं हम लोग लॉन्च करते हैं, आप तक खबर ही नहीं पहुंचती और जिसके पास पहुंचती है वो उसको लेके बैठ जाता है। लेके नहीं बैठना है, इसको सर्कुलेट करना है। और उस ऐप का नाम है आई शक्ति। मैं खुद हूँ शक्ति, आई शक्ति ऐप, इसको आप डाउनलोड कीजिए। चार लोगों के आप नंबर इसके अंदर फीड कर सकते हैं और उसके बाद वो आपकी पूरी आपकी जो जीपीएस लोकेशन है वो भी ट्रेस कर सकता है और आपका पैनिक बटन से सूचना भी आपके घर वालों को, आपके गार्जियंस को या पुलिस वाले का नंबर अगर आप उसमें सेव करते हैं तो उस तक पहुंच सकती है और आपकी को बिल्कुल सुरक्षा हम लोग दे सकते हैं। तो जितनी भी पुलिस की इतनी शानदार योजना है वो आप ही के लिए है। पुलिस बनी आपके लिए। हम लोगों की पुलिस नौकरी नहीं है, पुलिस सेवा है। हम लोग बोलते हैं हम राजस्थान पुलिस सेवा से हैं, वो इसलिए क्योंकि पुलिस हमारी सेवा है। हमारी सेवा का लाभ जरूर से जरूर उठाइए। अगर कोई मुझसे पूछना चाहे कि आप अगले सात जन्म में क्या बनना चाहती हो, तो मैं अगले सात जन्म में भी पुलिस वाली बनना चाहती हूँ, क्योंकि हम वो लोग हैं जो डायरेक्ट रिलीफ आपको पहुंचा सकते हैं, एक रोते हुए व्यक्ति के चेहरे पे स्माइल ला सकते हैं। और आप लोगों से भी यही सहयोग चाहते हैं कि आप किसी के भी जो रोता हुआ चेहरा है उस पर स्माइल लाने के लिए मदद कीजिए, हमारी सेवाएं जरूर से जरूर लीजिए।